हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपका अपने चैनल एस के एस मंडी भाव में। मैं आशा करता हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे अलीगढ़ मंडी से फल और सब्जियों के भाव। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, नींबू के भाव में फिर आई तेज़ी। तो शुरू करते हैं दोस्तों अलीगढ़ मंडी से भाव है चौबीस तारीख के चौथे महीने दो हज़ार इक्कीस से। और सबसे बड़ी बात होती है देखो दोस्तों विश्वास की कि आप जिस भाव को देख रहे हैं वो भाव विश्वास के लायक है या नहीं। एक हो सकता है मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप मेरे को जानते नहीं ना मैं आपको जानता हूँ, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है मैं फर्जीवाड़े से या फिर कुछ भी मनगढ़ंत तरीके से आपको भाव भाव बता दूँ और आप उस भाव को सच मानकर अपना जो सामान है उसे मंडी बेच ले जाए और वहाँ देखे कि वो भाव मिला ही नहीं, तो एक थोड़ा दुखद महसूस होता है। इसलिए दोस्तों जो भी मैं भाव ले रहा हूँ वो गवर्नमेंट साइड से ले रहा हूँ। अगर आप मेरी वीडियो से नहीं देखना चाहते तो मैं आपको इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, वहाँ से देख सकते हैं, ना कि मेरी वीडियो से देखें। और दूसरी बात, अगर आप वीडियो से देखना पसंद नहीं करते हैं तो नीचे WhatsApp group की लिंक दी हुई है, वहाँ से भी देख सकते हैं दोस्तों। WhatsApp group को ज्वाइन करें और आपके पास भाव मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सबसे पहले देखते हैं आलू सफ़ेद वाला। आलू का थोक भाव रहा था आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल। जो थोक भाव है वह है प्रति क्विंटल में, फुटकर भाव है प्रति किलो में। मतलब आलू का सफ़ेद आलू रहा था आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल, जबकि फुटकर में बिका था बारह रुपये किलो दोस्तों। लाल प्याज बिकी थी थोक भाव में चौदह सौ रुपये प्रति क्विंटल, जबकि फुटकर में बिकी थी बाईस रुपये किलो, फिर भी सस्ती हो गई ये दोस्तों। लहसुन रहा था चार हज़ार रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में बिका था सत्तर रुपये किलो। अदरक था, जो अदरक बिका था थोक में बत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में बिका था साठ रुपये किलो। हरी मिर्च बिकी थी इक्कीस सौ रुपये प्रति क्विंटल दोस्तों थोक में, और जबकि फुटकर में बिकी थी चालीस रुपये किलो। पका हुआ लाल टमाटर था जो पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल, इतना सस्ता हो गया हद से ज़्यादा, क्या बताएं किसानों को। मतलब सबसे ज़्यादा जो मार मिलती है ना हम किसान भाइयों को मिलती है। आप कहीं पर भी देख सकते हैं किसान आंदोलन जो चल रहा था उसकी ऐसी हालत हो गई है, बीस इक्कीस खाने इतना समय हो गया। मैंने तो इसके इससे पहले इतना आंदोलन मतलब इक्कीसवीं शताब्दी में कोई देखा नहीं था दोस्तों। फिर भी सोचते हैं। लाल टमाटर का भाव रहा था पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल दोस्तों थोक में, फुटकर में बिका था बारह रुपये किलो। तरई हरी तरई थी उसका बिका था अट्ठारह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल और फुटकर में बिका था पैंतीस रुपये किलो। फूल गोभी बिकी थी ग्यारह सौ रुपये प्रति क्विंटल थोक में, फुटकर में बिकी थी बीस रुपये किलो दोस्तों। मूली है जो बिकी थी नौ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल फुट उसमें थोक में, फुटकर में बिकी थी बीस रुपये किलो। बैंगन था वो बैंगन थोक में बिका था सात सौ रुपये प्रति क्विंटल, बैंगन का भाव भी सस्ता हो गया दोस्तों, फुटकर में पंद्रह रुपये किलो। देखो तो वही बात है, जो किसान भाई है हमको तो किसान भाइयों से मतलब है। देखो दोस्तों कोई ख़रीदार होगा या नहीं होगा उससे मतलब नहीं है, क्योंकि अगर हम किसान भाई है जो फल को भी, फल हो या सब्जी हो जो उसे बेचने जाते हैं, अगर हमको सस्ता भाव मिलता है तो हम दुखद महसूस करते हैं। अगर उसी प्रकार अगर कोई बंदा जो खरीद कर खा रहा है उसको अगर महंगा मिलता है तो वो भी दुखी होता है। इसलिए हम ये भी नहीं करें किसी भाव को आसमान छुआ जाए, किसी को बिल्कुल ही धरती के लगभग कर दिया जाए, मतलब बिल्कुल सस्ता। दोनों को मेंटेन होना चाहिए जिससे बेचने वाले को फ़ायदा हो, ख़रीदने वाले को थोड़ा कम एहसास हो कि हाँ सब्जियाँ हैं जो खाने लायक है, ना कि आसमान छू रही, ना खरीद सकते हैं ना सब्जी बना सकते हैं। तो लगभग ऐसा भाव भी होना चाहिए जो किसान भाइयों को फ़ायदा हो।
देखो सबसे बड़ी बात है, हमको किसान भाई से मतलब है, जो खरीद कर खा सकता है उसकी इनकम अच्छी होगी। हाँ लेकिन सब नहीं हो सकती कि सब्ज़ी बनाकर भी खा सकें कि इतनी महंगी सब्ज़ी है। फिर भी मेरा मतलब इतना ही है कि किसान भाई को फ़ायदा होना ही चाहिए, क्योंकि वह साल भर मेहनत करता है ना। आप बाकी समझदार हो। लौकी का भाव था, लौकी का भाव थोक में रहा था आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में बिकी थी बीस रुपये किलो दोस्तों। और कच्चा कटहल था दो दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल, थोक में फुटकर में बिकी थी चालीस रुपये किलो दोस्तों। खीरे का भाव रहा था पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में चौदह रुपये किलो। खीरे का भाव थोक में कम, बिल्कुल कम रहा दोस्तों। फिर चलते हैं भिंडी। भिंडी थोक में बिकी थी बाईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल दोस्तों, फुटकर में बिकी थी चालीस रुपये किलो, लगभग समान मतलब ठीक ठाक भाव रहा भिंडी का फिर भी। आगे चलते हैं दोस्तों फलों के भाव में, और फलों के भाव में देखते हैं सबसे पहले नींबू का भाव। नींबू का भाव थोक में रहा था सतहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में बिका था एक सौ पैंतीस रुपये किलो। नींबू का भाव बहुत अच्छा रहा, बहुत ही अच्छा रहा मेरी मानो तो। मौसमी का भाव रहा था बत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल थोक में, फुटकर में पचपन रुपये किलो रही थी दोस्तों। अंगूर का भाव रहा था थोक में तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में सत्तर रुपये किलो बिक रहा है अंगूर। अंगूर का भाव फिर महंगा हो गया है थोड़ा बहुत। और कच्चा केला है जो उसका थोक में रहा है सत्य सत्रह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में बिके चौबीस रुपये किलो। पका हुआ केला रहा है चौबीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, फुटकर में तीस रुपये किलो दोस्तों। छः रुपये का अंतर है फुटकर में तो। फिर अनार का भाव रहा पचपन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल थोक में और फुटकर में बिका है सौ रुपये किलो। खरबूजे का भाव रहा था सोलह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल थोक में, फुटकर में बिका तीस रुपये किलो। खरबूजे का भाव अभी ठीक है क्योंकि अभी चला हुआ है। पपीते का भाव रहा था अट्ठाईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल थोक में, फुटकर में बिका है पचास रुपये किलो दोस्तों। पपीते का फुटकर में भाव ठीक ठाक रहा। सेब का भाव रहा था सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल थोक में, फुटकर में एक सौ तीस रुपये किलो दोस्तों। और तरबूज का रहा था नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल थोक में, फुटकर में रहा था बीस रुपये किलो दोस्तों। आप देख सकते हैं अनार का भाव रहा है सौ रुपये किलो और सेब का भाव रहा है एक सौ तीस रुपये किलो। करीब मैं कुछ दिन वीडियो भेजने में असमर्थ रहा था क्योंकि मेरे पेपर चल रहे हैं दोस्तों। और जब भी जितनी आगे की वीडियो देखी होंगी, अगर आप मेरी वीडियो पर डे की देख रहे हैं तो देख सकते हैं अनार में और तरब सेब में लगभग लगभग पर डे के समथिंग अंतर मिल रहा है, क्योंकि सेब का भाव महंगा रहा है, अनार का कम है। ये कारण मुझे भी नहीं मालूम क्योंकि मैंने अभी इतनी जान खा खोज भी नहीं की कि क्यों कारण रहा है जो कि अनार का भाव कम रहा है, सेब का भाव अधिक रह रहा है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक करें, नहीं लगी हो ना तो डिसलाइक भी ज़रूर करें दोस्तों, जिससे मुझे भी पता लगे कि मेरी वीडियो की क्वालिटी क्या है, मैं किस प्रकार से वीडियो बनाता हूँ, किसको पसंद आती है किसको नहीं आती। एक हो सकता है मैं बेमतलब वीडियो बना रहा हूँ, किसी को पसंद नहीं आ रही हो। जैसा भी लगता है आप बस कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अगर आप किसी मंडी, पर्सनल मंडी का भाव जानना चाहते हैं कि आप सपोज चाहते हैं कि मेरे इलाके की या कोई कस्बे की लोकल मंडी में उसका वीडियो बनाकर बताऊं, तो दोस्तों उसको कमेंट कर कर बताएं, मैं आपको स्पेशल वीडियो बनाकर भेज सकता हूं या फिर उसे व्हाट्सएप पर भेज सकता हूं आपको पर्सनली दोस्तों। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आपका दिन।